हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से मैं स्वागत करता हूं अपने channel long term shares LTS में। आज हम वीडियो शुरू करें इससे पहले कुछ चंद सेकंड्स में मैं 5 पैसा ब्रोकर के बारे में बता दूं। देखिए, मैं समय समय पे जो है अलग अलग ब्रोकर्स के बारे में बताता रहता हूं, कभी कभी जो भी जिनके जो ऑफर्स रहते हैं टाइम टू टाइम, ताकि आप लोग भी अपडेटेड रहें। अगर आपकी उम्र 25 से कम है तो यहाँ पे डीमैट अकाउंट खोलने के लिए कोई भी फ़ी नहीं ली जाएगी, कोई भी ब्रोकरेज नहीं लिया जाएगा, चाहे आप इंट्राडे करें चाहे डिलीवरी लें। 5 पैसा ने यंगस्टर्स को इन्वेस्ट और ट्रेडिंग सिखाने के लिए, उनके लिए इंट्राडे हो चाहे डिलीवरी हो, बिल्कुल मुफ्त कर दिया है। अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस यानी कि AMC, जबकि बाकी ब्रोकर्स करीब करीब 300 से 1000 रुपये चार्ज करते हैं, इनका कुछ भी नहीं है, फ्री है। डिलीवरी ट्रेड में सेल करते वक्त CDSL को DP charges चुकाने पड़ते हैं। ब्रोकिंग इंडस्ट्री में सबसे कम DP charges 5 पैसा के हैं, आपको 5 रुपये चुकाने होंगे, जबकि बाकी जगह 15 रुपये के आसपास होता है। डायरेक्ट म्यूचुअल फंड में निवेश करने के लिए ना तो कोई प्लेटफॉर्म में फ़ी देने की ज़रूरत है और ना ही कोई कमीशन। तो ये जो इनका 5 पैसे स्कूल लर्निंग ऐप है, 1 कॉन्सेप्ट इन 1 मिनट, यानी कि हर एक कोर्स को अपने 1 मिनट में बिल्कुल आसान शब्दों में एक्सप्लेन किया इन्होंने। एंड्रॉयड यूजर्स इस ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, मैं उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दे दूंगा। आईफोन यूजर्स डायरेक्ट वेबसाइट पर जाके school.5paisa.com पर जाके इसका फ़ायदा उठा सकते हैं और जब चाहें जहां चाहें वहीं से स्टॉक मार्केट सीखना शुरू कर सकते हैं। हाँ, यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि आपको एक प्रोमो कोड का इस्तेमाल करना है, Youngvestor, YOUNGVESTOR। इसको आप डालेंगे जब वहाँ पे आप डीमैट अकाउंट खोलेंगे मोबाइल ऐप से, तो इसको ज़रूर उल्लेख कीजिएगा। आइए बढ़ते हैं वीडियो की ओर। पोर्टफोलियो किस प्रकार से क्रिएट कर सकते हैं, आइए उस पर चर्चा करेंगे। जनरली लोगों के सवाल होते हैं कि कितने स्टॉक्स होने चाहिए पोर्टफोलियो में और कितने नहीं होने चाहिए, कितने सेक्टर्स होने चाहिए। देखिए, सेक्टर्स का मतलब ये है कि बहुत सारे सेक्टर्स हैं, उनमें से एटलीस्ट एक दो कंपनियां तो आप चुन सकते हैं। और जहां रही बात पोर्टफोलियो में, तो 15 से 20 शेयर्स जो है अलग अलग कंपनियों के या फिर एक ही सेक्टर के एक दो कंपनियों का चुनाव किया जा सकता है। तो निर्भर करता है इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स पे कि उसके पास कितना फंड है, क्या वो SIP कर रहा है या फिर जो है वन टाइम इन्वेस्टमेंट करके कुछ स्टॉक्स उसने ले रखे हैं, तो अपने हिसाब से जो है वो इस कंपनीज़ का चयन कर सकते हैं। तो 15 से 20 एक अच्छा पोर्टफोलियो रहेगा। अगर 15 से 20 कंपनियां अलग अलग सेक्टर्स की हैं तो एक पोर्टफोलियो में मुझे लगता है कि ये ठीक रहेगा। बाकी किसी की मर्जी, कोई 10 स्टॉक्स भी रख सकता है, कोई 25 स्टॉक्स भी रख सकता है, पर जो लोग डिविडेंड या बोनस को फोकस करके रखते हैं उनको थोड़ा सा और बढ़ाना पड़ सकता है, क्योंकि कुछ कंपनियां बेहतरीन हैं और काफ़ी सारी कंपनियां हैं जो समय समय पे अच्छा डिविडेंड पे करते हैं। तो उस हिसाब से आप चाहें तो 25-30 स्टॉक्स भी आप रख सकते हैं, परंतु बेहतरीन यही है कि 15 से 20 स्टॉक आप रखें, नहीं तो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न हो जाता है कि कौन सी कंपनी लें, कौन सी रखें या ना लें। तो जैसा कि वीडियो का आज हमारे टाइटल है कि आओ स्टॉक पोर्टफोलियो बनाना सीखें, तो स्टेप बाय स्टेप जो है इस पर चर्चा करते हैं।
तो पहले हम चुनेंगे सेक्टर्स और उन सेक्टर्स में कौन कौन सी कंपनियों को रखा जा सकता है। वरीयता देंगे, प्रेफरेंस देंगे हम उन कंपनियों को जो न्यूली लिस्टेड हैं या जो मार्केट कैप वाइज अभी छोटी हैं। तो सेक्टर्स में हमने चयन किया है, देखिए FMCG, NBFC, banking, IT software solutions, chemicals, insurance company, insurance, retail और टेलीकॉम। रिटेल टेलीकॉम में इसलिए हमने थोड़ा सा दोनों को एक साथ सम्मिलित कर लिया है, आगे बात करेंगे। तो जो भी हम पोर्टफोलियो क्रिएट करते हैं, देखिए ये जो कंपनियां मैंने बताई हैं, ऐसा नहीं कि यही आप लें, क्योंकि एक उदाहरण देना था तो कोई ना कोई कंपनी तो मुझे सेलेक्ट करनी ही थी। तो कोई भी कंपनी हमें सेलेक्ट करने से पहले हमें कुछ बातों का ख्याल बहुत रखना ज़रूरी है, जैसे कि कंपनी में कर्जा ना हो, दूसरी चीज़ कंपनी की जो है रेगुलर इनकम होती रहे, उसकी जो है सेल्स होती रहे, सेल्स ग्रोथ अच्छी हो, उसका प्रॉफिट निकल के आता हो, और सबसे महत्वपूर्ण जो बात है उस कंपनी को चलाने वाले मैनेजमेंट, प्रमोटर्स, उनकी ईमानदारी किस प्रकार के हैं, या फिर ग्रुप भी कह सकते हैं। कुछ ग्रुप्स होती हैं जैसे कि बजाज ग्रुप हो गया, HDFC group हो गया, टाटा ग्रुप हो गए, ये दिग्गज जो ग्रुप। तो FMCG में हमने यहाँ पे कंपनियों को जो चुनाव किया है, हैं तो बहुत सारी कंपनियाँ FMCG की और बढ़िया कंपनियाँ भी हैं, बट हमें जो लगा performance wise, price wise, product wise, तो हमने HUL को सम्मिलित किया है, हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड। ITC भी है, ITC को हमने इसलिए सम्मिलित किया है जिनका मकसद है डिविडेंड और बोनस पाना। ब्रिटानिया अच्छी कंपनी है लेकिन थोड़ा सा भाग गई है, काफ़ी बड़े प्राइस की हो गई है, अगर कभी गिरावट आए तो ज़रूर नज़र रखिएगा। मैरिको लिमिटेड और डाबर, और भी कई कंपनियां हैं, उनका हम उल्लेख नहीं कर रहे हैं। तो इनमें से आपको जो है जो ठीक लगे एक कंपनी का आप चुनाव कर सकते हैं। तो FMCG sector से जो है आपने एक कंपनी मान लीजिए चुन ली, तो हमने यहाँ पे एक नंबर दे दिया HUL को, हमने यहाँ पे हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड को चुन लिया। अब आते हैं NBFC, non banking finance companies में, ठीक है। तो Bajaj Finance है दिग्गज कंपनी, मुथूट finance है गोल्ड लोन देने वाली, और हालांकि इन्वेस्टमेंट के हिसाब से HDFC asset management company, हालांकि प्योरली जो है ये NBFCs में नहीं है, परंतु फिर भी हमने इसको इसमें शामिल किया है category wise, HDFC asset management company. तो हम यहाँ पे देखेंगे कि इन दोनों कंपनियों के मुकाबले देखा जाए तो लिस्टिंग में अगर देखें तो ये न्यूली लिस्टेड कंपनी है और डेट फ्री कंपनी है, तो इनका कारोबार, इनका जो रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है वो बहुत शानदार है, मतलब ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन अच्छा खासा निकल के आता है। भले ही अभी नहीं चल रहा हो, कुछ दिनों से बैठा हुआ नीचे आके, बट आने वाले समय में हो सकता है कि कंपनी अच्छा परफॉर्म करे, तो हमने इसको 2 नंबर पे चुना है। कंपनी ये भी बढ़िया है, ये भी बढ़िया है। आप चाहें तो मुथूट finance को भी कंसिडर कर सकते हैं, वर्तमान हालात को देखते हुए लोग गोल्ड लोन की तरफ आकर्षित हैं, और Bajaj Finance तो ऑल टाइम मल्टीबैगर रहा ही है।
बैंकिंग में अगर हम देखें तो IDFC first bank, V Vaidyanathan साहब जिसको चला रहे हैं, छोटी प्राइस का बैंक भले ही है पर ऐसी उम्मीद है कि भविष्य में अच्छी बैंक बन सकती है। बंधन बैंक यहाँ पे हमने चुना है। HDFC bank स्वयं, HDFC bank देखिए एक बड़ी प्राइस का है, बढ़िया बैंक है, लेकिन हम इसको अभी छोड़ देते हैं। यहाँ पे हम आते हैं जिनमें और भी ज़्यादा पोटेंशियल हो सकता है, कोई मल्टी बैगर बन जाए इनमें से। तो IDFC first bank या फिर बंधन बैंक, तो यहाँ पे हम बंधन बैंक के साथ जाते हैं। उसका रीज़न ये है कि बंधन बैंक तो ठीक है, लेकिन इसके साथ जो एक हाउसिंग finance कंपनी को इन्होंने मर्ज किया अपने साथ, गृह होम finance को, उसमें बहुत जान है। उसी वजह से अगर दोनों टैलेंट मिल गए तो बंधन बैंक को जो है खास बनाती हैं, इसलिए हमने चुन लिया है तीसरी कंपनी बैंकिंग में। अगर IT software में हम देखें तो इन्फोसिस हो गई, बढ़िया कंपनी है। हैप्पीएस्ट माइंड जो रिसेंटली अभी लिस्टेड हुई है, रूट मोबाइल, हालांकि ये वैल्यूएशन आज बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। हैप्पीएस्ट माइंड का देखते हैं तो अभी थोड़ा वैल्यूएशन वाइज सस्ती दिख रही है पी रेशियो के हिसाब से और भी कुछ मानकों में। तो हैप्पीएस्ट माइंड एक छोटे मार्केट कैपिटल की कंपनी है, अभी recently IT software company list हुई है, तो इसको हमने कंसिडर किया है। तो नंबर 4 देखिए केमिकल कंपनी है दीपक नाइट्राइट। अगर देखें वैल्यूएशन वाइज तो कहीं ना कहीं आरती इंडस्ट्री सस्ती है, लेकिन जो कुछ लिस्टेड कंपनियां भी हैं जैसे फाइन ऑर्गेनिक्स हो गई और केमकॉन भी हो गई, तो हमने यहाँ पे चुना है केमकॉन स्पेशलिटी को, 5 नंबर कंपनी, ठीक है। दीपक नाइट्राइट उसके पश्चात आप सेलेक्ट कर सकते हैं। केमिकल की 2 कंपनियां रखना आवश्यक है। Multibagger, all time multibagger रहा है, वैल्यूएशन वाइज भी ठीक ठाक ही है। उसके बाद हम नेक्स्ट चलते हैं इंश्योरेंस कंपनी में। तो इंश्योरेंस कंपनी में हम देखते हैं कौन से बढ़िया ग्रुप को कौन सी कंपनी बिलोंग करती है। तीनों बढ़िया ग्रुप को बिलोंग करती हैं। ICICI Lombard general insurance हम यहाँ सेलेक्ट किए हैं, ठीक है। तो ये हो गई 7वीं कंपनी। HDFC life एक लाइफ इंश्योरेंस कंपनी हम चुनते हैं, ये हो गई 8वीं कंपनी, ठीक है। अब हम यहाँ पे आते हैं रिटेल और टेलीकॉम में। तो रिटेल में अगर हम देखें तो टाटा कंज्यूमर को भी हम कंसिडर कर सकते हैं, 9वें नंबर पे एक बढ़िया ग्रुप को बिलोंग करती है। और रिटेल प्लस टेलीकॉम दोनों जो आ जाते हैं वो है रिलायंस इंडस्ट्री, ये 10वीं कंपनी हमने सेलेक्ट कर ली है। इसमें क्या है कि टेलीकॉम एक जियो बढ़िया प्लेयर है और इनका भी रिटेल का काम शुरू ही हो गया है। तो इस तरीके से हमने जो 10 कंपनियां चुनी हैं ये अपनी समझ से मैंने चुना, जो भी मेरी सोचने समझने की शक्ति है। ऐसा नहीं है कि और भी कंपनियां ख़राब हैं, share bazar में और भी कई कंपनियां एग्जिस्ट करती हैं जो बेहतरीन हैं, हो सकता है वैल्यूएशन वाइज भी अच्छी हों, परंतु आज हमने जो चुना है इन कंपनियों को सेलेक्ट किया है। ज़रूरी नहीं कि आप जो मैंने बताया उसी को फॉलो करें। कहने का तात्पर्य था कि बहुत सारे नए लोग भी हैं जो पूछते हैं कि कैसे क्या करें, तो मैंने उनको यही बताया। टोटल समरी में अगर मैं बताऊं, पहले आप सेक्टर्स का चुनाव कीजिए, उन सेक्टर्स की बेहतरीन कंपनियों की परफॉर्मेंस देखिए, उनके बारे में जानिए, उसके बाद उनको सेलेक्ट कीजिए।
उन सेक्टर्स में जो ये सेक्टर्स हैं, अलग अलग सेक्टर्स की सारी कंपनियां हैं, इनमें आप ध्यान दीजिए। ज़रूरी नहीं कि प्राइस बड़ा या छोटा, वैल्यूएशन वाइज आप देखिए। प्लस कभी कभी होता है कि कुछ कंपनियां महंगी ही रहती हैं क्योंकि उनके ख़रीदार हैं, लोगों ने ले रखा है, तो छोटे प्राइस पे नहीं मिलती हैं, अच्छे अच्छे ग्रुप को बिलोंग करती हैं। तो आप अपनी क्षमता के अनुसार एक पोर्टफोलियो क्रिएट कर सकते हैं। क्रिएट करने के बाद समय समय पे आप देखिए कौन सी कंपनी कैसा परफॉर्म कर रही है। जो कंपनी अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है उसको बाहर का रास्ता दिखा दीजिए, भले ही चाहे थोड़ा नुकसान हो जाए। जिनके प्रमोटर्स वाइज कुछ गड़बड़ी हो या उनके सेल्स लगातार कई क्वार्टर में ख़राब आती रहे हो, प्रॉफिट भी नहीं निकल के ना आता हो, या कोई अन्य कारण मान लीजिए कि किसी प्रकार का उन पर केस चल रहा हो, है ना। तो जहाँ तक मैंने जो चुनाव किया है, जैसे कि हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड हो गया, ITC, Britannia, Marico, Dabur, Bajaj finance, Muthoot finance, HDFC AMC, ये जो बैंकें हैं, Infosys, Happiest Mind, Route Mobile, Deepak Nitrite, Aarti industry, Chemcon speciality, Fine Organics, ICICI Lombard, ये सारी साफ सुथरी कंपनियां प्रतीत होती हैं। इन 8 सेक्टर्स की 10 कंपनियां हमने चुनी हैं और ये सारी लंबे समय के लिए होंगी। कभी भी एक साथ पैसा एक सेक्टर में या किसी एक कंपनी में ना डालें। हमने यहाँ पे ऑटो इंसलरीज, ऑटो सेक्टर या बैटरी सेक्टर या और भी कई सेक्टर्स को इंक्लूड नहीं किया क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाता, उन पे फिर कभी चर्चा करें। हमने फार्मा कभी नहीं लिया है, लेकिन कहीं ना कहीं फार्मा के जो पीछे कुछ कंपनियां हैं केमिकल्स की, उनको हमने इंक्लूड किया है। कुछ सुझाव ज़रूर कमेंट बॉक्स में रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।